जय माता की सभी को। आज बात करेंगे बिबड़ी वाली माता के विषय में। कौन सी होती है ये बिबड़ी वाली माता और कब इसकी पूजा की जाती है, किन घरों में पूजा की जाती है और कौन कौन से देवी देवता इनके साथ पूजे जाते हैं और इनको ना पूजने से कौन सी परेशानियां जीवन में आती हैं और अगर आपके शरीर में ये दिक्कत है तो ये कौन सी माता का आपको भोग प्रसाद लगाना चाहिए, क्या इनका भोग रहता है, सभी विषयों पे आज चर्चा करेंगे। देखिए, जिनके घर में माता शीतला, मसाणी, मदानन, पाथरी वाली, ये जो चौराहे वाली माताएं होती हैं साथ, ये पूजित होती हैं तो उनके साथ ये बिबड़ी वाली माता भी पूजी जाती है। हरियाणा में तो तकरीबन बहुत सारे घरों में ये पूजी जाती हैं। और कब इनकी पूजा होती है, देखिए जब घर में शादी होती है लड़के की और शादी के कुछ समय बाद माता की दया से जब हमारा वंश चल जाता है, हमारा कुल आगे बढ़ता है, यानी कि लड़का पैदा होने पर एक भोग भरा जाता है, उसको बोलते हैं कि भोग भरना, यानी कि कि माता के नाम का भोग। अब उसमें क्या होता है कि उसमें जैसे हमारे कुल में किसी बहू को लड़का पैदा हो गया, अब हमने उसका भोग भरवाना है। वो क्यों? जब लड़का यानी कि बेटा चालीस दिन का हो जाता है, यानी कि जब जो हमारे घर में सूतक पातक लगा होता है बच्चा पैदा होने के बाद, तो जब उसको चालीस दिन हो जाते हैं, यानी कि कुआं पूजन इत्यादि कर लिया जाता है, ख्वाजा पीर जी की उनको जब दिया बत्ती करवा दी जाती है, तो उसके बाद क्या होता है कि ये भोग भरा जाता है। तो इसमें क्या भोग रहता है, इसमें मीठे चावल बनाए जाते हैं गुड़ डाल करके, और जो दाब होती है ना, दाब, उसकी जो सींक होती है, कई लोग उनका झाड़ू भी बनाते हैं जो माता शीतला को चढ़ता है दाब का झाड़ू, तो उस झाड़ू के ऊपर जो कलावा होता है वो लपेटा जाता है, सात सींक उसकी ली जाती है और सींकों के ऊपर लपेटा जाता है, और साथ ही जैसे कटोरी में चावल भर के कोई बड़ी परात या बड़े बर्तन में उनको उल्टा उल्टा रख करके उनकी सात ढेरियाँ बनाए जाते हैं और उसके अंदर वो सींक डाल देते हैं जिसके ऊपर कलावा होता है, यानी कि वो उनका जो बोल दिए जाते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा करी जाती है। और सात मेहंदी के उनके ऊपर टीके लगाए जाते हैं, सात टीके सिंदूर के लगाए जाते हैं इस प्रकार से। और जो घर की विवाहित औरतें होती हैं, यानी कि जितनी भी औरतें जो विवाहित हैं साथ में, जिनको पहले बच्चे हो चुके हैं या जिनको बच्चे होने वाले हैं या फिर जो नई नई बहुएं आई हैं, वो विवाहित औरतों को भोग खाना होता है, यानी कि सात पिंडियाँ बनाई जाती हैं और सात पिंडियाँ सात विवाहित औरतों को प्रसाद के रूप में खिलाई जाती हैं। अब क्या तरीका रहता है इनका भोग भरने का? भोग भरने का तरीका ये रहता है कि जो कुलवधू होती है उसको एक वस्त्र में, यानी कि बाल वगैरह धो करके, जब बाल टपकते हों गीले बालों में, एक वस्त्र में अंगारी के ऊपर उन सात ढेरियों में से थोड़ा थोड़ा भोग, जब माता रानी आ जाती है अंगारी के ऊपर तब भोग दिया जाता है। भोग देने के बाद क्या होता है कि एक वस्त्र में उसकी पूजा की जाती है, यानी कि कुल मिलाकर के चौराहे वाली माता जो होती है उसके नाम का ये भोग भरा जाता है। अब ये क्यों भरा जाता है? ताकि बच्चा पैदा होने के बाद औरत के शरीर में देखिए बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जैसे टांगों में दर्द होना, शरीर में दर्द रहना, सिर भारी होना, या फिर बच्चे के ऊपर बहुत सारी तकलीफ़ें, किसी को चेचक निकल जाती है, किसी को बड़ी माता निकलती है, किसी को छोटी माता, खसरा वगैरह ना हो, तो चालीस दिन के बाद इस माता की पूजना करी जाती है। और ये तकरीबन उन घरों में होता है जहाँ पे चौराहे वाली माता, pathri wali माता, मदान वाली की लाग होती है, उन्हीं के साथ ये माता पूजी जाती है, यानी कि चौराहे वाली माता को ही बिबड़ी वाली माता बोल दिया जाता है। यहाँ देखिए कुछ घर हैं हरियाणा में जहाँ पे एक कड़ा, चांदी का कड़ा पहनाया जाता है दुल्हन को शादी के वक्त, जब उनका वो बरी जिसको बोलते हैं कि बरी भेजी जाती है, तो उसमें एक चांदी का कड़ा होता है, वो बिबड़ी वाली माता का होता है। अगर मान्यता ये है कि अगर वो कड़ा ना पहनाया जाए तो क्या होता है कि जो कुलवधु होती है, जो घर की कुल देवियाँ होती हैं, जो शक्तियाँ होती हैं, उनके शरीर में पीड़ा यानी कि टांगों में दर्द उनके रहता है, कंधे भारी रहते हैं, शरीर भारी रहता है, कार्य में मन नहीं लगता, उनका कुल वंश नहीं चलता, इस प्रकार से समस्याएं आने लग जाती हैं। और तकरीबन हर घर में जिनके घरों में ये देवियां पूजित हैं उनको तो ये चांदी का कड़ा जरूर पहनाया जाता है ससुराल पक्ष की तरफ से। तो इसकी ये विधि रहती है कि मीठे चावल बना करके एक सींक लगा के सात टीके मेहंदी के, सात टीके सिंदूर के और सात सुहागिनों को ही ये प्रसाद खाना होता है, यानी कि उसी कुल की बहुओं को खाना होता है, अपने ही परिवार की। तो इससे क्या फ़ायदा रहता है कि बच्चा स्वस्थ रहता है, जच्चा स्वस्थ रहती है, यानी कि जो हमारे कुल वंश की वृद्धि है, जो शरीर में दिक्कतें आ रही हैं, उन सभी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। अब कई औरतें ये कहते हैं कि मेरी टांगों में दर्द रहता है, मेरी टांगों में, तो अगर आपकी टांगों में दर्द रहता है और आपको पुत्र हो चुके हैं काफ़ी समय से, कुछ औरतें, बहुत सारी औरतें ऐसी आती हैं कि जी हमारे घुटनों में दर्द रहता है, हमारी टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, हमारे कंधे भारी रहते हैं, तो यही कारण होता है कि आपने जो चौराहे वाली माता, जो बिबड़ी वाली माता, उसका भोग नहीं भरा होता। क्यों? क्योंकि आप माता pathri वाली को तो पूज रहे हो, माता मदान वाली को पूज रहे हो, परंतु इनके साथ ये जो देवी होती है इनके नाम का या तो आप कड़ा बनवाइए, चांदी का कड़ा पहन के देखिए, आपको बिल्कुल आराम मिलता है। और इनके नाम का भोग भर दीजिए और अपने ही परिवार की सात जो औरतें हैं, देरानी जेठानी सास बहू इत्यादि, ये सब मिल करके उस भोग को खा सकती हैं। और ये अंधेर पक्ष में शनिवार के दिन ये भोग भरा जाता है और बारह बजे दोपहर बारह बजे से पहले पहले एक वस्त्र में, ध्यान रखें, एक वस्त्र में ये भोग दिया जाता है। तो ये थी जानकारी बिबड़ी वाली माता की। तो हमने सोचा कि जिनके घरों में देवी माँ पूजित हैं, माँ pathri वाली, माँ मदान वाली, तो सबको इसकी जानकारी होनी चाहिए। और देखिए जानकारियाँ ही देते हैं आपको चैनल पे, अगर आप छोटी-छोटी सी बातों को फॉलो कर ले तो बहुत सारे आपके जीवन के दुख दर्द कष्ट जो हैं कम हो जाते हैं। तो आशा करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी। चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी को जय माता की।